हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy में। Now wifistudy is a part of Unacademy group friends. दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं और मैं Deepak Tirthyani एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं आपके लिए एक लंबे इंतजार के बाद में। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि सीजीएल CHSL के एग्जाम्स का कैलेंडर ऑलरेडी डिक्लेयर हो चुका है और हमारे अप्रैल में एग्जाम्स हैं। तो आज पहला टॉपिक हम लोग डिस्कस करने डालें, ठीक है। सभी लोग तैयार हो जाएं कि पहले टॉपिक के लिए हम लोग पढ़ने वाले हैं, क्योंकि आज का दिन बड़ा ही खास है और सादृश्यता टॉपिक को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, जो कि हमारा पहला टॉपिक होने जा रहा है सीजीएल CHSL 2022 में। तो दोस्तों फटाफट से सभी लोग तैयार हो जाएं, जल्दी से एक बार session को शेयर कर दें। डे फर्स्ट और फर्स्ट डे का पहला धमाकेदार टॉपिक analogy. तो बिल्कुल बेसिक से लेकर हाई लेवल तक हम लोग सारी चीजों को पढ़ेंगे। उम्मीद करूंगा कि आप सभी लोग साथ देंगे और बिल्कुल बेसिक से इस session को दोस्तों अटेंड करेंगे। एंड में आते आते दोस्तों डेफिनेटली इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आप सारे पैटर्न सीख जाएंगे कि analogy के टॉपिक को किस तरीके से अटेम्प्ट किया जाता है, किस तरीके से देखा जाता है। सभी लोग तैयार हैं? सभी लोगों को वॉइस वगैरह आ रही है? सभी लोग एक बार थम्स अप कर दें और सभी बच्चे फटाफट से एक बार session को शेयर कर दें ताकि अपने सभी दोस्तों के साथ में ये चीज आप लोगों को पता चल जाए कि Deepak Sir ने SSC CGL CHSL के लिए यूट्यूब पर धमाकेदार reasoning की क्लासेस चालू कर दी है। ठीक है, सभी लोग तैयार हैं? सभी लोग तैयार कर दीजिए, सभी लोग फटाफट से थम्स अप कर दीजिए, सभी लोग थम्स अप कर देंगे एक बार फटाफट से। क्या बात है, बहुत बढ़िया, लाजवाब। चलिएगा स्टार्ट करते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं session में और सबसे पहले देखते हैं हम लोग, रिमोट कहां चल गया यार, एक सेकेंड, चलिए लीजिए स्टार्ट करते हैं भाई। तो दोस्तों कॉम्बैट का session दोस्तों आप सभी को लेना है और ये शानदार मॉक टेस्ट होने वाला है जो कि Unacademy लर्निंग ऐप पर होने वाला है। 30 जनवरी का दिन याद रखिएगा, SSC वाले स्टूडेंट्स के लिए शानदार एक टेस्ट होने वाला है जो कि 12 बजे होगा Unacademy लर्निंग ऐप पर। आप लोग ढेर सारे प्राइजेस जीत सकते हैं। टेस्ट और हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। 60 मिनट में 60 क्वेश्चंस आपको करने हैं और रियल टाइम आपको ऑल ओवर इंडिया में जितने भी बच्चे कैंडिडेट टेस्ट देंगे उससे उसके हिसाब से आपको रैंक मिलेगी। तो आप लोग इस टेस्ट को ज्वाइन करने के लिए, फ्री में एक्सेस करने के लिए आप जो कोड का प्रयोग करेंगे वो है दीपू टेन। आप दीपू टेन कोड लगाकर एक्सेस कर लेंगे गाइस। reasoning का बूस्टर बैच अपना चालू हो गया railway एग्जाम कैटेगरी में। railway एग्जाम कैटेगरी के अलावा SSC एग्जाम कैटेगरी में फाउंडेशन बैच, ठीक है, सफलता बैच के रूप में आपको फाउंडेशन बैच मिल जाएगा, आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं। दो फरवरी से चालू होने वाला है। दीपू टेन कोड लगाकर आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। आइकॉनिक फीचर्स दोस्तों आपके पास में अवेलेबल हैं, आप लोग आइकॉनिक फीचर के साथ में आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज वगैरह सब कुछ फ्री मिलने वाली है। कोड याद रखिएगा Unacademy लर्निंग ऐप पर, चाहे वो स्पेशल क्लासेस हो या पेड क्लासेस हो, उनको एक्सेस करने के लिए Unacademy पर फॉलो जरूर कर लीजिएगा दीपक कुमार तीर्थयानी के नाम से, यहां से आपको सारे बैचेस मिल जाएंगे। ठीक है बेटा, क्लियर है? गेट सब्सक्रिप्शन पर जाएंगे, एक सब्सक्रिप्शन मॉड्यूल चूज करेंगे, एड अ रेफरल कोड में दीपू टेन कोड लगाएंगे और पेमेंट कर देंगे सीधा। ठीक है, टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। छब्बीस जनवरी वाला जो प्रीवियस बैच है वो भी मिल जाएगा और नेक्स्ट अपकमिंग जो दो फरवरी वाला बैच है वो भी आपको मिल जाएगा सभी क्लासेस के साथ में। ये अपनी डेली स्पेशल क्लासेस और जो डेली यूट्यूब क्लासेस है उनका शेड्यूल है। ये थ्योरी क्लास है और ये अपनी मॉक टेस्ट। टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें, Deepak Sir reasoning ऑफिशियल के नाम से टेलीग्राम है, यहाँ से आपको पीडीएफ वगैरह मिल जाती है, जरूर ज्वाइन कर लें इसे। चलिए पहले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं बेटा और ध्यान से देखते हैं। पहला प्रश्न पहले टाइप को इंडिकेट करेगा, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखिएगा, आप लोग सोचिए एक बार बेटा, ठीक है। सबसे पहले देखेंगे यहां पर क्या लिखा हुआ है। यहां लिखा है बयालीस, यहां लिखा है फोर्टीन, यहां लिखा है छप्पन, यहां लिखा है क्वेश्चन मार्क। बिल्कुल होगी बेटा, अब बिल्कुल शानदार तरीके से चलेगी। सैटरडे और आपको पता है कि फ्राइडे और सैटरडे को मैक्सिमम क्लासेस अपनी यूट्यूब पर होती हैं, ठीक है। तो अपनी बारह बजे वाली जो है वो क्लास अपनी डेफिनेटली चलेगी। हम लॉजिकल reasoning कंप्लीट कर चुके हैं इसलिए अभी नहीं चल रही है ना, आज अपनी कंप्लीट हो गई ना लॉजिकल reasoning. वैसे भी अब मंडे से जब नया टॉपिक चलेगा, जैसे कल दो सौ क्वेश्चन का मैराथन होने वाला है मॉर्निंग में, तो बड़ा मजा आने वाला है आप लोगों को, ठीक है। तो बस तैयार रहिए और एक एक करके चीजों को देखते जाइएगा। ऐश्वल राज, अश्वल राज का आंसर आ रहा है बी, रजनी चौहान का आंसर आ रहा है फोर्टी वन। सभी लोगों से एक बस छोटी सी गुजारिश है दोस्तों, आप शेयर कर दें session को, है ना, और फिर आराम से बस एक बार आप शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ में, ताकि सभी बच्चे जब आ जाएंगे ना फिर उसके बाद पढ़ने का मजा ही अलग है। सही है, सभी लोग देखेंगे पहला क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। हमें यहां पर दिखने में ऐसा लग रहा है कि बयालीस में अगर चौदह, बयालीस में अगर तीन का भाग लगा दें तो फोर्टीन आ जाएगा, चौदह आ जाएगा, लेकिन मेरे भाई छप्पन में अगर तीन का भाग लगा दें, छप्पन में तीन का भाग लगा दें, तीन एक कम तीन, और यहां पर देखेंगे तो दो, ठीक है, तो छप्पन में क्या तीन का भाग जाएगा क्या दोस्तों? नहीं जाएगा।
अब क्या करें? बहुत सारे लोग सोचेंगे कि सर बयालीस में तीन का भाग लगा दो चौदह आ गया, लेकिन छप्पन में भाई साहब फिफ्टी सिक्स में तीन का भाग लगाने पर वैल्यू ही नहीं आएगी। इसका मतलब जो आपने सोचा वो नहीं आपको मिला, जो आपने सोचा वो आपको नहीं मिला। तब आप क्या करेंगे? देखिएगा इधर, हमेशा याद रखिएगा जब आप क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हो, पहले पहला तरीका ही यही है प्रश्न को अटेम्प्ट करने का, सीखने का तरीका ही यही है, क्योंकि आज पहला दिन है इस थ्योरी क्लास का, तो पहले दिन ही मैं बता दूं कि reasoning के अंदर आपकी ऑप्शन पर नजर हमेशा होनी चाहिए। अगर आपकी ऑप्शन पर नजर है तो आप लोग बहुत इजीली चीजों को सीख सकते हैं। मैंने यहां पर इंपॉर्टेंट क्यों लिखा है, क्योंकि ये एग्जाम में हंड्रेड परसेंट, आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट ये लॉजिक आएगा, किसी न किसी एक व्यक्ति को तो डेफिनेटली ये लॉजिक से पाला पड़ने वाला है। अब आप देखिए इस लॉजिक के अंदर आप कैसे चलेंगे। इसकी डिजिट्स पे फोकस करिए, चार को दो से गुणा करेंगे, ठीक है, कितना आएगा आठ, और चार में ही दो को जोड़ देंगे आप तो ये बनेगा छह। आठ में छह जोड़ देंगे दोस्तों कितना हो गया फोर्टीन। ऐसे ही उसको देखिए आप फिफ्टी सिक्स को देखिए, फाइव को सिक्स से गुणा कीजिए और फाइव में सिक्स जोड़ दीजिए, पांच छंग तीस, तीस और ये ग्यारह, तीस में ग्यारह जोड़ दिया, कितना हो गया दोस्तों इकतालीस। सही है, फोर्टी वन आ गया आपका आंसर। चलते हैं नेक्स्ट, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न ये रहा दोस्तों आपके सामने फोर्टी एट सिक्सटी थ्री। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शाबाश। छाया राजावत, प्रियदर्शन, प्रभाष कुमार, के विलन, कनुष्का, हर्षित, शिखा, आकांक्षी, शिवा, सभी लोग फटाफट से जल्दी से आ जाएं और एक एक करके चीजों को देखें। एक बच्चा बोल रहा है कि बहुत ही भयानक लॉजिक था। <laughs> क्या था भाई साहब? दोनों संख्याओं को गुणा किया, दोनों संख्याओं को जोड़ दिया, कॉमन लॉजिक है बेटा, ये तो SSC का कॉमन लॉजिक है। चाहे आप सीजीएल का एग्जाम दें, CHSL का, एमटीएस का, जीडी का, स्टेनोग्राफर का, है ना, जेई का, स्टेट लेवल के पुलिस के एग्जाम का, पटवारी का, चाहे railway का एएलपी आने वाला हो, आरपीएफ हो, group d हो, ntpc हो, ऐसा कोई एग्जाम है क्या जिसके अंदर लॉजिक ना आया हो भाई? ऐसा इंडिया का एक भी एग्जाम नहीं है कि जो लॉजिक मैंने आपको पहला वाला क्वेश्चन में कराया है वो तो आएगा ही आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। अब यहाँ पर देखिए काफी सारे लोगों का आंसर आ रहा है, नाइनटी नाइन आंसर दे रहे हैं। और सेकंड बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉजिक, संख्याओं को देखने पर आपको क्या लग रहा है?
इस संख्याओं को देखने पर आपको क्या लग रहा है आप बताओ। अगर आप इसके फैक्टर्स कर दें एक बार, अगर आप फैक्टर ना भी करें तो भी आप इस चीज को कर सकते हैं। पता है ये आपको ऐसा दिख रहा है कि सेवन का स्क्वायर माइनस वन लग रहा है, सेवन का स्क्वायर माइनस वन, तो इसको आप बोल सकते हैं सर मैं इसको बोल सकता हूं एट का स्क्वायर माइनस वन, सेवन का स्क्वायर माइनस वन, एट का स्क्वायर माइनस वन। जब दूसरा लॉजिक है और ये टाइप नंबर टू है, जब आपको मैक्सिमम सबसे पहले प्रायोरिटी ऑर्डर में आपको यही देखना है, कहीं नियरेस्ट स्क्वायर या नियरेस्ट क्यूब तो नहीं है, नियरेस्ट स्क्वायर या नियरेस्ट क्यूब की वैल्यू तो नहीं दी, बिल्कुल नियरेस्ट स्क्वायर की वैल्यू है, सात से आठ प्लस वन। ऐसे ही यहां पर देखिए नौ का स्क्वायर माइनस वन और इसमें प्लस वन करेंगे तो टेन का स्क्वायर माइनस वन, सौ माइनस एक कितना हो गया निन्यानवे, सौ माइनस एक कितना हो गया भाई साहब ये नाइनटी नाइन हो गया। क्या कहते हैं दोस्तों, सही है। सात का स्क्वायर माइनस एक, आठ का स्क्वायर माइनस एक, नौ का स्क्वायर माइनस एक, दस का स्क्वायर माइनस एक। सभी लोग थम्स अप कर देंगे, सभी लोग समझ में आ गया सभी लोगों को, सभी लोग थम्स अप कर दें। एक एक करके हम लोग सारे टाइप कवर करते जा रहे हैं। टाइप वन का क्वेश्चन ये था, गुणा कर दो, जोड़ दो संख्याओं को, ठीक है। और इसी तरीके से टाइप टू का क्वेश्चन है नियरेस्ट स्क्वायर या क्यूब। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बेटा, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। टाइप नंबर थ्री, तीसरा प्रश्न टाइप नंबर थ्री को रिप्रेजेंट करेगा। पहला पढ़ा हमने, हो सकता है कि संख्याओं का गुणा और संख्याओं का जोड़ दोनों से हमारा आंसर आ रहा हो। दूसरा टाइप हमने पढ़ा स्क्वायर, नियरेस्ट स्क्वायर या नियरेस्ट क्यूब। टाइप नंबर थ्री, कभी कभी दोस्तों आपको चीजें क्या करनी पड़ेगी, देखिएगा इधर, ठीक है। कभी कभी क्वेश्चन के अंदर आपको यह करना पड़ेगा कि जो आगे वाला लेफ्ट साइड है या राइट साइड है, तो लेफ्ट साइड वाले अंकों या राइट साइड वाले अंकों के योग से इनमें आपस में रिलेशन बन रहा होगा। analogy का मतलब ही ये है कि आगे वाले दो में जो रिलेशन है वही पीछे वाले दो में होना चाहिए, यानी ए रेशो बी समानुपात सी रेशो डी, ठीक है। तो अब आप देखिएगा ध्यान से यहां पर क्या बन रहा है, three plus four plus three. बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको समझा रहा हूं। देखिए इन तीनों के योग से आपने दस बना लिया, तो सिंपल लॉजिक, सिंपल सा लॉजिक लॉजिक लग रहा है इसके अंदर। आप इसको ऐड करके देखिए क्या बनेगा, आठ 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 कितना बन गया बेटा, ट्वेंटी फोर। क्या ट्वेंटी फोर हमारा आंसर आ चुका है? सभी लोग एक बार थम्स अप कर दें कि यस सर समझ में आ गया। क्या टाइप नंबर थ्री सभी बच्चों को समझ में आ गया? प्लीज अपना रेस्पॉन्स देते रहिएगा, मजा आता रहेगा, ठीक है। सभी लोग एक बार थम्स अप कर देंगे, यस सर मजा आ गया, ठीक है।
क्लियर है? तो टाइप नंबर थ्री आपको समझ में आ गया कि आगे वाले संख्याओं के जोड़ से हमने दूसरा वाला बना रखा है। कभी कभी इनमें मल्टीप्लीकेशन भी हो सकता है, याद रखिएगा। अब रट के मत चल जाना कि नहीं सर ने टाइप नंबर थ्री बताया कि प्लस तो प्लस ही होगा, यहां पर मल्टीप्लीकेशन भी हो सकता है, ठीक है, मल्टीप्लीकेशन से हम भी हम कर सकते हैं, मतलब ऐसा भी लॉजिक आ सकता है। चलिए नेक्स्ट, जैसे यहां पर इसी टाइप से रिलेटेड क्वेश्चन है, इसी जो अभी आपने किया था ना टाइप नंबर टू नियरेस्ट स्क्वायर, तो देखिए पहली वाली संख्या से आप दूसरी वाली संख्या को नियरेस्ट स्क्वायर में बदल सकते हैं, ठीक है। ये देखिए ये ये क्वेश्चन काफी कॉमन क्वेश्चन है जो हमेशा से एग्जाम में आता रहा है। क्या बन रहा है, सेवन का स्क्वायर प्लस वन इजीली आपको फिफ्टी बना दिया। तो आप लोग खुद समझदार हैं कि टेन का स्क्वायर प्लस वन कर देंगे तो वन जीरो वन बन जाएगा, सही है, ये आया। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। देखिएगा इधर, अब आपको क्या लग रहा है कि कैसे तीन को बारह कैसे बनाया होगा या बारह को तीन कैसे बनाया होगा। मैंने कहा ना आप हमेशा टारगेट करिए, पहले टारगेट करके चीजों को देखिए, समझिए और उसके बाद रिप्लाई करिए। सिंपल बारह दिया है मुझे, बारह को तीन बनाना है, दिमाग में आ गई पिक्चर, बहुत ही सिंपल सी, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको पहले चीजें के पैटर्न आपको सिखा रहा हूं कि आपको लॉजिक कैसे लगाना है। बारह में चार का भाग लगाया, इजीली आपके पास में तीन आ गया। तो आपके दिमाग में आया कि क्यों ना 248 में भी हम फोर से डिवाइड कर दें, तो ये छह और ये दो, 62 आ रहा है। क्या 62 ऑप्शन में आ रहा है? जी हाँ सर, 62 ऑप्शन में आ रहा है। क्या यहां तक की बात सबको समझ में आ गई है? सभी लोग थम्स अप करके बता दें कि यस सर बात समझ में आ गई है। सभी बच्चे मुझे थम्स अप करके बता दें क्या यहां तक की बात सभी को समझ में आ गई है? अभी तक के जितने भी हमने प्रश्न किए हैं, तीन टाइप अभी तक हमने पढ़े हैं, ठीक है। क्या पढ़ा है हमने? तीन टाइप पढ़े हैं। अब type number four, type number four क्या कहता है? टाइप नंबर फोर कहता है कि आगे वाले दो में जो रिलेशन है और पीछे वाले दो में जो रिलेशन है उनमें यह रिलेशन चल सकता है। टाइप नंबर फोर का प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा। टाइप नंबर फोर कहता है कि किसी पर्टिकुलर नंबर से उसके मल्टीपल तक क्या हम लोग पहुंच सकते हैं? बिल्कुल पहुंच सकते हैं। जैसे दस है, पीछे वाले से चल रहे हैं हम, मान लीजिए दस को मुझे बाईस बनाना है, दस को बाईस बनाने के ये उनमें से एक तरीका ये है कि कुछ ना कुछ गुणा होके प्लस या कुछ ना कुछ गुणा होके माइनस। टाइप नंबर फोर है, कुछ ना कुछ गुणा होके प्लस या कुछ ना कुछ गुणा होके माइनस। ये एक बहुत ही कॉमन लॉजिक है जिसको आप नोट करते हुए चलेंगे। दस दूनी बीस प्लस दो कितना हो गया बेटा? बाईस।
तो ऐसी कोई डिजिट बताओ जैसे कि यहां पर आ गया पंद्रह, पीछे से चलेंगे ना, पीछे से लॉजिक बनाएंगे तो पंद्रह अगर हम देखें बाय ऑप्शन अगर हम देखें तो पंद्रह दूनी तीस प्लस दो कितना हो गया बेटा बत्तीस। क्या सभी लोगों को समझ में आया पैटर्न? पैटर्न समझ में आया सभी लोगों को कि कैसे चला है? दस दूनी बीस प्लस दो बाईस, तो ऐसे ही पंद्रह दूनी तीस प्लस दो कितना हो गया बत्तीस। सभी बच्चे थम्स अप कर दें तुरंत प्रभाव से, तुरंत प्रभाव से थम्स अप कर दें कि यस सर समझ में आ गया बढ़िया से, कोई दिक्कत नहीं है, कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन अब देखिएगा इधर मजा अब आएगा, ठीक है। सिंपल सा दिखने में ऐसा प्रश्न लग रहा है हमें, जैसे अभी हमने मल्टीप्लाई किया ना भाई, अगर डायरेक्टली मल्टीप्लाई दे देगा तो कोई भी बच्चा भी कर देगा, जैसे ये रहा कि डायरेक्टली मल्टीप्लाई दे दिया, ठीक है ना भाई। मैंने आपको सिखाया कि मल्टीप्लाई करके कुछ प्लस या मल्टीप्लाई करके कुछ माइनस, ये आपको याद रखना है। अगर सीधा सीधा आ जाएगा तो भाई साहब फिर कहना ही क्या है, सीधा सीधा मल्टीप्लाई अगर करके दे दिया तो तो दसवीं में पढ़ने वाला, आठवीं में पढ़ने वाला बच्चा भी कर लेगा इसको तो, कि हाँ ये तो मल्टीपल दिया है, सही है। लेकिन मजा अब आएगा दोस्तों आपको, ठीक है ना। तो बहुत ही बेसिक से मैं सिखा रहा हूं, मैं आपको बहुत ही बेसिक से सिखा रहा हूं। चलिए जल्दी से करके बता दीजिए। यहां पर आपको साझा करके बताना है कि इनमें जो लॉजिक लगाया है अब पूरा का पूरा ही गायब कर दिया, पीछे वाला पूरा ही गायब कर दिया। अभी तक तो तीन डिजिट दे रहा था, एक गायब कर रहा था, अब एक पेयर दिया है और पीछे वाला पूरा ही गायब कर दिया दोस्तों उसने। अब पूरा गायब कर दिया तो पहले तो इसके अंदर आपने लॉजिक लगाया कि ग्यारह दूनी बाईस प्लस दो, ये तो सिंपल सी चीज थी सर, चौबीस हो गया। तो ऐसे ही क्या बनने वाला है, ये रहा सी ऑप्शन में बन गया अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस प्लस दो अड़तीस। बात समझ में आ गया। तो कभी आपको पूरा का पूरा दो नंबर दे देगा और दो गायब करवा देगा, तो आपको तो बस ये देखना है कि इनमें जो लॉजिक लगा है सेम वैसा ही लॉजिक आप पीछे वाले दो नंबर्स के लिए लगा पाओ, इजीली आपने निकाल लिया, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल से प्रश्न है, इनको तो आप एक एक सेकंड में भी आप, चलो मल्टीप्लिकेशन वाला अब आपको इजीली समझ में आ गया होगा जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, अड़तालीस दूनी छियानवे, ठीक है ना। चलो मल्टीप्लिकेशन वाला समझ में आ गया सभी को? कोई ऐसा बच्चा तो नहीं है कि जिसको मल्टीप्लिकेशन वाला समझ में ना आया हो? अरे आ गया क्या मल्टीप्लिकेशन वाला समझ में आ गया analogy में? थम्स अप कर दो फटाफट से, सभी बच्चे एक बार थम्स अप कर देंगे और शेयर कर देंगे अपने सभी दोस्तों के साथ में कि यस सर समझ में आ गया, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों अब अगले धमाकेदार प्रश्न की तरफ। अब आपको क्या लग रहा है कि मल्टीप्लिकेशन हमेशा सीधा सीधा देगा क्या?
कि मल्टीप्लिकेशन हमेशा ऐसा देगा कि जिससे आपको डायरेक्टली देखते ही पता लग जाए कि हाँ 45 का दुगना 90 है, 8 को 3 से गुणा किया 24 आ गया। जी नहीं, एग्जाम के लिए आपका ये जानना भी बहुत जरूरी है कि कहीं मल्टीप्लिकेशन दशमलव में तो नहीं दिया। तो भाई साहब पैटर्न क्या मतलब जो फोर्थ टाइप का पैटर्न पढ़ा है ना आपने, टाइप नंबर जो 4 आपने पढ़ा था उससे रिलेटेड, रिलेटेड आपको ये पैटर्न याद रखना है कि दशमलव मल्टीप्लिकेशन आपको दशमलव में भी दे सकता है। जैसे 62 का 2.5 गुना है ये, 62 दूनी कितना हो जाएगा 124, और 62 का आधा होता है 31, तो 124 में जब 31 जोड़ोगे यानी दुगना प्लस आधा और कर दिया यानी 2.5 गुना जब आप करोगे तो ये बनेगा 155। तो ऐसे ही 74 का 2.5 गुना, ये क्वेश्चन थोड़ा सोचने में आपको दिक्कत कर सकता है, इसलिए आप लोग ध्यान रख लें। 37 और जोड़ दो भाई साहब इसमें, सही है कि नहीं? 148 में आप 37 जोड़ेंगे तो ये बन जाएगा आपके पास में 185। क्या बन गया दोस्तों 185। ढाई गुना समझ में आया कि नहीं आया? सभी लोग फटाफट से एक बार थम्स अप कर दें कि यस सर, ये टाइप नंबर 4 का उस टाइप का लॉजिक था। अब देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, जैसे मैंने आपको समझाया था कि स्टार्टिंग की डिजिट्स को ऐड करके आप लोग बना सकते हो, तो ये तो उसी से बन रहा है। बीच बीच में प्रैक्टिस भी चलती रहेगी ताकि आपको ये भी याद रहे कि हाँ ये बहुत ही कभी-कभी इतना सिंपल प्रश्न भी दे सकता है एग्जामिनर कि हमें देखते ही 2 सेकंड में हो रहा है, लेकिन हमारा मन मानने को तैयार नहीं है कि नहीं यार कहीं इतना सिंपल थोड़ी लॉजिक आ सकता है। देखिए एग्जाम की, अ, जो साइकोलॉजी होती है, एग्जामिनर की साइकोलॉजी ये होती है कि एक क्वेश्चन इतना टफ देगा कि आपसे सोल्व ही नहीं हुआ, और एक क्वेश्चन इतना इजी दे के पटक देगा वो कि तुम कहोगे यार ये क्या है यार, अभी तक तो मैं यार मैं ऐसा प्रश्न कर रहा था जो मुझसे सोल्व ही नहीं हो रहा था, 2-3 मिनट हो गए, और अब मुझे ऐसा प्रश्न दे दिया जिसको देखते ही मैंने सॉल्व कर लिया। तो आपको उस लफड़े में नहीं पड़ना है। वो जान करके चाहता है, एग्जामिनर चाहता है कि आप ये सोचो कि अभी थोड़ी देर पहले आपको डरा दिया, अब खुश करने के लिए आपको दे तो दिया, लेकिन अब आपको विश्वास नहीं हो रहा कि यार भाई साहब ये क्या दे दिया उसने, इतना इजी भी कोई प्रश्न हो सकता है क्या? नहीं नहीं कुछ और झोल जाले इसमें, पक्का 5 तो नहीं है, ये मत सोचने लग जाना। तो आपको एग्जामिनर एक क्वेश्चन इतना टफ देगा कि आप उलझ जाओगे, लेकिन अगले ही पल एग्जामिनर आपकी साइकोलॉजी में बार बार आपका टाइम वेस्ट कराने की कोशिश रहेगी उसकी, इसलिए वो आपको इजी प्रश्न भी दे सकता है। तो आप घबराइएगा नहीं, घबराइएगा नहीं, रिलैक्स होके मस्त तरीके से करिएगा। सभी बच्चे एक बार थम्स अप कर देंगे, शेयर कर देंगे कि यस सर इजी प्रश्न आ गया तो कोई दिक्कत नहीं है, घबराना नहीं है, ठीक है।
अब देखिए आप प्रश्न, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, अच्छे से समझिएगा। बारह और पचास, आपको लगा कि मैं इसको पचास तक लेके जाता हूं, आप कहोगे बारह दूनी चौबीस, चौबीस प्लस दो पचास, सबसे पहले दिमाग में आएगा आपके, कोई बड़ी बात नहीं है। बारह दूनी चौबीस प्लस दो, सॉरी बारह चौक अड़तालीस प्लस दो पचास, ऐसे अठारह चौक बहत्तर प्लस दो चौहत्तर, है ही नहीं ऑप्शन। दिमाग यहां घूमेगा आपका, है ना, जो दिमाग पे जोर पड़ेगी ना, मार पड़ेगी ना, वो यहां पड़ेगी कि आपको सिखाया कि पहले वाले या दूसरे वाले किसी भी नंबर को पकड़ो, इस बारह को पचास बनाना है या इस पचास को बारह बनाना है, इनमें जो लॉजिक लग गया वही लॉजिक मुझे यहां लगाना है। सबसे पहले आपकी साइकोलॉजी में आएगा कि यार बारह चौक अड़तालीस प्लस दो पचास करूं मैं इसको, लेकिन अगले ही पल आपने जब यहां देखा अठारह चौक बहत्तर प्लस दो चौहत्तर, सेवेंटी फोर ऑप्शन में नहीं दिखा। जब ऑप्शन में नहीं दिखेगा ना, तब दिमाग में घंटी बजेगी कि यार कुछ गलत कर लिया, कुछ और सोच लिया मैं। यहां पर देखिए लॉजिक क्या लग रहा है। अब ये आपको आगे ले गया जबरदस्ती। कभी कभी ये क्या कर सकता है, आपको क्रॉस ओवर करवा सकता है मल्टीपल में। जैसे ध्यान से देखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप हमेशा यही सोचते रह जाओगे कि मैं यहां तक पहुंचूं, पर आप कभी कभी क्रॉस करके आगे भी चले जाइएगा, पचास से आगे, बारह पंजे साठ, बारह पंजे साठ, साठ में से दस चला गया तो ये आ गया मेरा पचास। ऐसे ही अठारह पंजे नब्बे, नब्बे में से दस चला गया तो ये आ गया मेरे पास अस्सी। तो आपका अस्सी आ गया कि नहीं आ गया? तो कभी ये मत सोचना कि मैं बस जहां तक जा रहा हूं वहां तक ही पहुंचना है। आप आगे जाके फिर पीछे आए हो, यहाँ पर आगे जाके मैंने कहा ना कुछ ना कुछ गुणा करके प्लस या कुछ ना कुछ गुणा करके माइनस, ये लॉजिक लिखाया मैंने, इसीलिए लिखवाया यहाँ पे कि आपको जरूरत पड़ सकती है कि कुछ ना कुछ गुणा करके प्लस या कुछ ना कुछ गुणा करके माइनस भी हो सकता है। ठीक है, चलिए वेरी गुड। अब ये तो दिख रहा होगा डायरेक्टली, ये तो अभी किया है आपने। <laughs> अब एक बार में आंसर नहीं निकल रहा आपका, अब आप सोच रहे हो कि कहीं स्क्वायर की जगह कुछ और तो नहीं दे दिया। अरे भाई ये तो साफ साफ दिख रहा है ना, ग्यारह का स्क्वायर है एक सौ इक्कीस, तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस। कॉन्फिडेंस रखो अपने आप पे।
मजा अब आएगा इस प्रश्न में आएगा। Very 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 important. हमारी मानसिकता ये कहती है कि जब हमने इस प्रश्न को देखा तो हमारी मानसिकता ये कहती है कि यार ये उनचास जो है ना भाई, ये उनचास तो हंड्रेड परसेंट सात का स्क्वायर, और ये जो छप्पन है ना ये है सात का स्क्वायर प्लस सात, सही है। तो तुम्हारे दिमाग में ये पिक्चर आएगी कि यार ये जो इक्यासी लिखा हुआ है ना, ये इक्यासी लिखा हुआ है, इस इक्यासी को तो मैं लिख देता हूं नौ का स्क्वायर, और मैं यहां पे करता हूं नौ, जैसे सात का स्क्वायर प्लस सात यानी वही संख्या नौ का स्क्वायर प्लस नौ, इक्यासी प्लस नौ नब्बे, लेकिन भाई साहब नब्बे नहीं मिला। देखो लगाया ना तुमने, नब्बे लगाया, ये देखो, ये देखो लग, नब्बे लगाया भाई साहब। मैं कह रहा हूं ना, मैं जानता हूं मैं स्टूडेंट क्या सोचेगा सबसे पहले, ठीक है। मैं मैं खुद भी एक स्टूडेंट रहा हुआ हूं, तो मुझे भी पता है कि मैंने जो क्वेश्चंस किए हैं और जो किताब में मुझे मिला है उसके हिसाब से मेरी साइकोलॉजी क्या बनी है। मेरी साइकोलॉजी बनी ही ये है कि जो संख्या दे रखी है उसका स्क्वायर प्लस सात, तो भाई साहब यहाँ पे यहाँ पे नौ का स्क्वायर बन रहा है ये, तो नौ का स्क्वायर प्लस नौ नब्बे, पर नब्बे ऑप्शन में नहीं मिलेगा। यही तो समझाना चाह रहा हूं कि जो तुम सबसे पहले सोचोगे वो तुम्हें ऑप्शन में नहीं मिलेगा, जो तुम सोचोगे वो ऑप्शन में नहीं मिलेगा। तब आपके दिमाग में एक क्लिक करेगी छोटी सी चीज कि यार यहाँ पे कुछ भी हो, जिसका भी स्क्वायर था उसमें मैंने सात जोड़ा था, तो क्यों ना मैं सिर्फ जिसका भी मेरा स्क्वायर हो रहा है मैं सिर्फ उसमें भी सात जोड़कर देखूं। सेम लॉजिक तो इसको भी बोल सकता हूं ना मैं कि मैंने यहां पे भले से स्क्वायर किया, ठीक है, लेकिन मैंने जोड़ा क्या, सात जोड़ा, तो मैं यहां भी सात जोड़ के देखता हूं, और जब मैं सात जोड़ूंगा तो यहां पर मेरा आंसर बनेगा 88। जब ऑप्शन पर नजर जाएगी तो ये लीजिए 88 हमारा आंसर। क्या आ गया, 88 हमारा आंसर आ गया। सभी लोग फटाफट से एक बार थम्स अप कर देंगे, तो ये रट के मत चल जाना कि स्क्वायर में वही संख्या जोड़ो आ गई। अरे नहीं, तुमने यहां पर स्क्वायर में सात जोड़ा है, भले से ये ये सेम नंबर तुम्हें दिख रहा है दिखने को, लेकिन यहां पर भी तुम सात जोड़ के आंसर निकाला है। ये आपका क्वेश्चन आया है 2017 सीजीएल का प्रश्न है, 2017 सीजीएल का प्रश्न है, ध्यान से देखिए। चलिए नेक्स्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, अगला प्रश्न very very important and type number type number five. ये है दोस्तों टाइप नंबर फाइव, ठीक है। अब ये आपके टाइप नंबर फाइव को रिप्रेजेंट कर रहा है।
यहां पर चार दे रखा है पर ये डिजिट है तीन की, देखिए तीन संख्या यहां पर, ध्यान से देखो क्वेश्चन देखिए, सिक्स वन वन यहां पर फोर, ठीक है, यहां पर तीन डिजिट हैं, उससे एक बना है, पर ऑप्शन में जितनी भी डिजिट है वो चार डिजिट है। अब आप देखो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं जीरो सिक्स डबल वन, और इसमें आगे की दो डिजिट और पीछे की जो दो डिजिट है ना उनको मैं इस तरीके से लिख सकता हूं कि zero plus six minus one plus one, यहां से मेरा रिजल्ट निकल के आ गया six minus two equal to four. तो ऐसे ही अगर मैं इस बी ऑप्शन की तरफ देखूं, इसकी आगे की दो डिजिट वन एट डबल टू जो है ना, इसकी आगे की दो डिजिट को देखूं, वन प्लस एट कितना हो रहा है nine, nine minus two plus two that means nine minus four equal to five, nine minus four equal to five. तो बिल्कुल मेरा ऑप्शन का आंसर बैठ गया five is the correct answer. क्या बैठ गया भाई साहब? Five is the correct answer. सही है। चलिए नेक्स्ट देखिए, दिखने पर ऐसा लग रहा है, मैंने कहा ना जब क्वेश्चन समझ में ना आए तो बीच बीच में आप लोग दिमाग के अंदर ये इनपुट भी डालते रहो कि कहीं नियरेस्ट स्क्वायर या फिर नियरेस्ट क्यूब वाला कुछ लॉजिक तो नहीं बैठ सकता। बिल्कुल बैठ सकता। चार का क्यूब प्लस चार, चौसठ प्लस चार, क्यूब हमेशा पता होने चाहिए। एटलीस्ट कम से कम आपको पच्चीस तक के क्यूब तो आने चाहिए। अगर आपको नहीं आते हैं तो याद करना चालू कर दीजिए। सात का क्यूब प्लस सात, बेटा ये हो गया तीन सौ पचास, थ्री फिफ्टी, है ना। तो नियरेस्ट क्यूब आपको एटलीस्ट पच्चीस तक के क्यूब और एक सौ पच्चीस तक के स्क्वायर निकालने आने चाहिए, ठीक है। आप कहो तो मैं आप लोगों के लिए एक कैलकुलेशन की क्लास रख लूं जिसमें मैं आपको कैलकुलेशन करना सिखा दूं कि फास्ट कैलकुलेशन कैसे होती है। अगर आप चाहते हैं तो बस मुझे एक बार थम्स अप करके बता दीजिएगा जी सर, जिसमें मैं आपको यूनिट डिजिट मेथड वगैरह दो चार जितनी भी चीज़ें होती हैं जिससे जो अपने reasoning के अंदर काम आ सकती हैं तो वो मैं आपको सिखा दूं ताकि आप एक बार में ही सीख जाएं सारी चीज़ें।
ठीक है, काफी सारे लोग रेडी हैं, बिल्कुल चाहते हैं कि सर एक जबरदस्त कैलकुलेशन की क्लास हो जाए जिससे हमारी कैलकुलेशन की स्पीड को कैसे इंप्रूवमेंट में लाया जाए, कैसे इंप्रूव किया जाए, उस पर काम हो जाए। क्योंकि देखिए सीधी सी गणित है, एग्जाम के अंदर अगर आपने कैलकुलेशन फास्ट रख ली तो 10 मिनट आप वैसे ही बचा लोगे, वो मैथ्स में भी काम आएगी, वो reasoning में भी काम आएगी। ठीक है, तो बिल्कुल आप लोगों के लिए मैं रख लूंगा, बस आप लोग बढ़िया से रेस्पॉन्स देते रहें, शेयर करते रहें एक बार session को। अभी टाइम में बता दूंगा आपको कि कैसे कैसे आपको करनी है। देखिएगा इधर 14 को 112 लिखा हुआ है। अब आपके दिमाग में आएगा चौदह आठ एक सौ बारह, फोर्टीन का टेबल तो याद है ना, और अगर नहीं याद है तो फिर वहां पे आप ऐसे करने लगोगे, चलो गुणा करके देख लेता हूं मैं, ऐसे करोगे फिर वहां पे। तो ये करना भी अपने आप में क्या है, टाइम वेस्ट है। जब आप ये करते हो ना, अगर आपको 20 तक के टेबल नहीं आते, 20 तक के पहाड़े अगर ढंग से नहीं आते, तो याद कर लेना, मैं कह रहा हूं बचपन की वो सारी चीजें करनी पड़ेगी जिससे हमारा समय बचे, जिससे हम स्पीड को बढ़ा सकें। ठीक है, आप कम से कम जांचो तो सही कि आप एक मिनट में कितने टेबल लिख सकते हो। क्या एक छोटी सी एक्सरसाइज करना चाहोगे अभी लाइव इस क्लास के अंदर ही? फटाफट से थम्स अप करके बता दो कि यस सर, एटलीस्ट पता तो चले। सभी बच्चे एक बार पेन और पेपर ले लें और ईमानदारी से एक मिनट का समय जब मैं बोलूंगा स्टार्ट तब आप स्टार्ट करेंगे, और जब मैं बोलूंगा स्टॉप तब तुरंत आप स्टॉप कर देंगे। ठीक है, सभी लोग तैयार हैं? सभी लोग एक बार पेन और पेपर ले लें। जब पेन और पेपर ले लें तो एक बार थम्स अप कर दे, ताकि आपको ये तो पता लगे कि आप एक मिनट में कितनी टेबल लिख सकते हो, आपके हाथ के लिखने की स्पीड क्या है। क्योंकि जो आपके हाथ के लिखने की स्पीड होती है ना, वही हमारे दिमाग की स्पीड होती है। मेरा मानना है ये एग्जाम हॉल में, क्योंकि जो आपके दिमाग में आता है वही आपका हाथ, आपका हाथ स्लो है मतलब दिमाग स्लो है, आपकी हाथ की स्पीड मस्त है इसका मतलब दिमाग भी फास्ट चल रहा है। ठीक है, कभी-कभी दिमाग फास्ट चलता है लेकिन हाथ नहीं चल पाता और वहीं, वहीं पर बैंड बज जाता है। ठीक है, तो सभी लोग तैयार हैं टेबल लिखने के लिए? मैं जब बोलूंगा तब आप लिखेंगे फिक्स। ठीक है, जब मैं बोलूंगा तब आप लिखना चालू करेंगे। स्टार्ट करिए, टेबल लिखिए फटाफट।
स्टॉप, स्टॉप करिए, स्टॉप करिए और ईमानदारी से जहां तक आपने टेबल लिखी है, दो के पहाड़े, मतलब दो से आपने पहाड़े लिखना चालू करे होंगे, कहां तक आपने पहाड़े लिखे हैं एक बार ईमानदारी से बताइए तो सही कि कितने आपने ईमा-, कि ईमानदारी से बताइएगा कि कितने आप पहाड़े लिख पाए एक मिनट में। एक मिनट में आप कितने टेबल लिख पाए, कितने आप पहाड़े लिख पाए। आपको पता है सौ में से पांच बच्चों का सिलेक्शन क्यों होता है? पांच बच्चे ही क्यों सिलेक्शन लेके जा पाते हैं? क्योंकि ये पांच बच्चे ही टीचर की बात को सुनते हैं। जितने टीचर की बात को सुनते हैं उतने ही सिलेक्शन ले जाते हैं। बात को सुनते हैं वही सिलेक्शन लेकर जाते हैं। कोई बच्चा बोल रहा है बारह तक लिखे सर, आठ तक लिखे, छः तक लिखे, नौ तक लिखे, ग्यारह से अट्ठारह, दो से लिखने थे बेटा, दो से लिखने थे, ठीक है, बारह, छः तक। जो बीस तक बोल रहा है ना वो तो सफ़ेद झूठ बोल रहा है। जिस दिन आईने के सामने खड़ा होगा ना और इस क्वेश्चन को याद करेगा कि Deepak Sir ने बोला था कि टेबल लिख, पहाड़े लिख, और आईने के सामने खड़े होकर बोलेगा, तब उसको असलियत समझ में आएगी कि यार ये क्या किया मैंने, स्पीड ही नहीं है, है ना। मैं आपको बता देता हूँ एक बात, आपकी स्पीड ये होनी चाहिए कि आपको दो मिनट के अंदर पूरे दो से लेके बीस तक के पहाड़े, सबसे डेली प्रैक्टिस करोगे तब बनेगा, बीस तक के पहाड़े याद करने, मतलब लिखने हैं डेली। पहली प्रैक्टिस तो ये याद रख लो, ये मैंने कहा ना कि जितने लोग सुनते हैं वही सिलेक्शन लेके जाते हैं, बस ये बात याद रख लो। अगर आप सुन रहे हो तो आप सिलेक्शन लेके जाओगे, नहीं सुन रहे हो तो आपकी इच्छा है। आपको दो मिनट के अंदर पूरे दो से लेके बीस तक के टेबल्स, बीस तक के पहाड़े डेली लिखने हैं। स्टार्टिंग में जब आप स्टार्ट करोगे तो हो सकता है कि आप चौदह पंद्रह तक ही लिख पाओगे, ठीक है ना।
लेकिन डेली जब आप प्रैक्टिस करोगे ना तो एक दिन ऐसा भी आएगा, इसी क्लास के अंदर देखना यहाँ पर मौजूद जितने भी बच्चे, आज पहला दिन है शायद इसलिए आप लोग नहीं समझ पा रहे, लेकिन जब आप रेगुलर रहेंगे तब आपको खुद ही समझ में आएगा कि यस सर हंड्रेड परसेंट मैं दो मिनट के अंदर, दो मिनट के अंदर अब बीस तक के टेबल लिख पा रहा हूँ। बीस क्या, मैं आगे पच्चीस तक भी लिखने की कोशिश कर सकता हूँ, ठीक है ना। एक दिन ऐसा आएगा जब आप खुद इस क्लास के अंदर कहेंगे कि यस सर मैं दो मिनट के अंदर बीस तक तो क्या पच्चीस तक के टेबल भी लिख सकता हूँ, इतनी स्पीड है मेरी, ठीक है। सभी लोग थम्स अप कर देंगे क्योंकि हमें सिलेक्शन लेने के लिए पढ़ना है। सभी लोग फटाफट से एक बार थम्स अप कर देंगे एक बार कि यस सर बिल्कुल डेली मेहनत करेंगे और सिर्फ सिलेक्शन के लिए पढ़ेंगे और सारी सिलेक्टेड चीजों को देखते हुए चलेंगे। अभी आपने देखा कि चौदह सत्ते चौदह अट्ठे एक सौ बारह टेबल याद होती तो चौदह अट्ठे एक सौ बारह, फोर्टीन एट जा हंड्रेड एंड ट्वेल्व आपके दिमाग में आता। फिर बारह अट्ठे अगर आपको नहीं पता तो आप क्या करोगे पता है ना, फिर आपको बारह अट्ठे अगर आपको नहीं पता है तो फिर आप सॉरी अट्ठारह अट्ठे अगर आपको नहीं पता है तो आप ऐसे गुणा करने लगोगे वहां पे आठ एक आठ, आठ दूनी सोलह ऐसे करोगे, फिर आप ऐसे निकालोगे इसको, ठीक है, और फिर ऐसे करोगे, ऐसे करते रह गए ना तो हो गया पेपर पास। तो आपने एक सौ चौवालीस निकाला लेकिन मुझे यहां पर एक सौ चौवालीस भी नहीं दिख रहा, यही तो चीज समझा रहा हूं। एक तो हमें टेबल याद नहीं है जिसकी वजह से हम ऑलरेडी डिले हो गए, हम लॉजिक समझ नहीं पाए। दूसरा, हम जो लॉजिक जब तक हमने गुणा करके निकाला तो उसके बाद भी हमें ऑप्शन नहीं दिख रहा। कैसी किस्मत है भाई हमारी। भाई सबसे पहले आप एग्जाम के अंदर बैठोगे तो यही तो सोचोगे कि यार मैंने, मेरे को एक तो गुणा नहीं है, मेरे को टेबल नहीं आती थी तो मैंने मल्टीप्लाई करके देखा चौदह आठ एक सौ बारह तक मैं पहुंचा, पर भाई साहब मेरी किस्मत इतनी खराब कि अठारह आठ एक सौ चौवालीस तो मुझे दिखाई नहीं। अब मैं क्या करूं, क्या करूं इस प्रश्न का। सही है कि नहीं है? सभी लोग फटाफट से थम्स अप करके बताएंगे। अब देखिएगा इधर यहां पर पैटर्न याद रख लीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट पैटर्न है। जो संख्या तुम्हें दी हुई है, जो संख्या तुम्हें दी हुई है, ठीक है ना, जो संख्या तुम्हें दी हुई है, ध्यान से देखो, आठ बनाना है ना तो इसको आठ ऐसे बनाया जा सकता है। देखिए आठ से गुणा करना है एक तरीके से, यानी अगर आठ चौदह को आठ से गुणा कर दूं तो मैं एक सौ बारह बना लूंगा। तो मैं इसको ऐसे बना सकता हूं कि जो संख्या मुझे दे रखी है उसमें उसका आधा कर दो पहले, तो ये बन गया सात, उसमें एक जोड़ दो ये हो गया आठ। जो संख्या दे रखी है ना मुझे उसका आधा करके सात तो मेरा यहां से आ रहा है और उसमें एक जोड़ दूं तो आठ बन जाएगा, तो ये चौदह आठ एक सौ बारह बन रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पैटर्न है, ध्यान रख लीजिएगा। तो ऐसा ही लॉजिक अगर मैं लगा दूं, ये अट्ठारह है, अब इस अट्ठारह को अट्ठारह भाई जो संख्या थी उसका आधा, अठारह था तो अठारह का आधा और उसमें एक जोड़ दूंगा मैं, कितना बना, ये बनेगा नौ प्लस एक दस, अठारह इंटू दस कितना हो गया बेटा, जल्दी से बता दो फटाफट से। सी ऑप्शन एक सौ अस्सी आ गया कि नहीं आ गया, मजा आ गया कि नहीं आ गया? तुम्हें क्या लग रहा है भाई साहब, तुम गुणा गुणा करते रहोगे और एग्जामिनर इतना इजी लॉजिक देगा क्या? नोट कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट लॉजिक है कि जो संख्या हमें दे रखी है उस संख्या को ही यूज किया है उसने। यहां पर 112 तक पहुंचने के बहुत तरीके हो सकते हैं, लेकिन यहां पर पैटर्न क्या कहता है, इंपॉर्टेंट पैटर्न है SSC के लिए, सीजीएल के लिए, railway के लिए, पटवारी पुलिस के लिए, डीआरडीओ के लिए, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। ध्यान रखिएगा कि जिस संख्या को दिया गया है उसी संख्या का यूज किया गया है, इसी से आठ बनाया गया है। चौदह का आधा कर दिया सात और प्लस एक आठ, चौदह आठ है एक सौ बारह। तो अब यहां पर अगर हमें इसी संख्या का यूज करना है तो ये अट्ठारह, अट्ठारह का आधा किया गया नौ प्लस एक दस, अट्ठारह इंटू दस कितना हो गया, एक सौ अस्सी हो गया। थम्स अप कर देना, दिल से लाइक कर देना, मजा आ गया हो तो, और पैटर्न समझ में आ गया हो तो। एक एक क्वेश्चन एक एक पैटर्न को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब मेरी बात सुनना इधर, ठीक है, ध्यान से देखिएगा इधर। फिलहाल हमने ये सत्रह क्वेश्चन किए हैं, इसके आगे की क्लासेस हम लोग लेंगे आगे, ठीक है ना। फिलहाल अपनी क्लास का टाइम हो गया बेटा, ठीक है। कौन सी क्लास का? Unacademy क्लास का। डेली नौ बजे क्लास होती है। अगर आप लोग मेरे साथ में जुड़े रहे तो मैं आपको reasoning पूरी सिखाऊंगा और हंड्रेड परसेंट आपको आपकी मंजिल तक भी पहुंचाऊंगा, ठीक है। ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। बस आप लोग इस क्लास के तुरंत बाद आप मेरी क्लास ले लीजिएगा बढ़िया तरीके से। क्लास कौन सी है अभी? अभी क्लास अपनी होने वाली है नौ बजे, नौ बिल्कुल फिक्स बज गई है। आप लोग सीधा Unacademy लर्निंग ऐप पर आ जाएं, ठीक है, जल्दी से आ जाएं, Unacademy लर्निंग ऐप पर आ जाएं और हम लोग वहां पर शानदार शानदार एक बढ़िया सा सेट लगाते हैं, क्योंकि डेली सेट लगाना भी जरूरी है। डेली 50 क्वेश्चन का सेट लगाते हैं हम लोग नौ बजे, और ये आज से नहीं चल रहा, पिछले दो साल से इसी टाइम पर चल रहा है। डेली Unacademy लर्निंग ऐप पर 50 डेली क्वेश्चंस होते हैं, जिसका नाम ही ये रखा गया है श्योर सिलेक्शन सीरीज। तो आप लोग सीधा Unacademy पर आ जाएं, sure selection series mock test, ठीक है। मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर लो आप। सबसे पहले आप डायरेक्टली सर्च कर लें Deepak Sir, आप SSC एग्जाम कैटेगरी में Deepak Sir सर्च कर लें, Deepak Sir सर्च कर लेंगे SSC एग्जाम कैटेगरी में बेटा, ठीक है। और सभी लोग जल्दी से आ जाएंगे, फटाफट से मिलते हैं Unacademy लर्निंग ऐप पर शानदार क्वेश्चंस के साथ में। बूस्टर बैच railway कैटेगरी में भी चालू हो गया है, तो अपने दोस्तों को बता देना कि जो है 2 फरवरी से बूस्टर बैच भी चालू हो रहा है और 2 फरवरी से ही SSC कैटेगरी में फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है बेटा। इस फाउंडेशन बैच में सारे टॉपिक्स आप क्लियर कर सकते हो, 46 के 46 टॉपिक्स reasoning के। मेरा बैच तो मिलेगा आपको, साथ ही साथ मैथ्स का, इंग्लिश का, कृति मैम का और भी बहुत सारे जितने भी टीचर्स हैं उन सभी के बैचेस मिलते हैं आपको। वो भी लाइव क्लासेस मिलती हैं, वीकली टेस्ट है ना, आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है, स्ट्रक्चर कोर्स मिलता है, स्टडी मटेरियल पीडीएफ के फॉर्म में मिलता है, एक्सपर्ट की गाइडलाइन आपको मिलती है। आइकॉनिक फीचर के जो जो भी बच्चा आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेता है उसको ये दो धमाकेदार फीचर मिलते हैं, जिसमें पहला फीचर है कि आप अपने डाउट्स को फास्टली क्लियर करवा सकते हो क्योंकि टीचर आपको पहले प्रायोरिटी देगा, ठीक है। साथ ही साथ रेज हैंड में भी आप जैसे ड्यूरिंग जो रनिंग क्लास है उसमें टीचर से बात करना चाहते हैं तो आपके पास पहली प्रायोरिटी रहेगी बात करने के लिए भी, ठीक है। अपने डाउट्स भी आप क्लियर कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज भी आपको मिलने वाली है Unacademy लर्निंग ऐप पर। और साथ ही साथ दोस्तों इस संडे को आप लोग ये टेस्ट लगाने वाले हो, सभी बच्चे मुझे प्रॉमिस करेंगे, चाहे जिसकी तैयारी है या तैयारी नहीं है, वो सभी बच्चे इस टेस्ट को लगाकर एक बार जानेंगे जरूर कि टेस्ट आखिर देते कैसे हैं और क्या स्कोर रहता है पहले टेस्ट में। मान लीजिए आपकी ये जीवन का पहला ही टेस्ट है, ठीक है, इससे पहले आपने क्या किया है डजंट मैटर, आप यहां से अपनी जर्नी किस तरीके से तय करते हो ये डिसाइड करने वाली हो, ठीक है। तो बहुत सारे प्राइजेस भी हैं, टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। आपको एक्सेस करने के लिए ये फ्री टेस्ट है, बिल्कुल Unacademy लर्निंग ऐप पर होगा 30 जनवरी दोपहर 12 बजे। आप दीपू 10 कोड लगाकर इस टेस्ट को एक्सेस करेंगे बेटा, ठीक है। और ऑल ओवर इंडिया आप में आपकी क्या रैंक रही वो आप चेक करेंगे, ठीक है। कोड क्या लगाना है, सब्सक्रिप्शन के लिए भी दीपू 10 कोड लगाना होता है और फ्री में क्लास को अनलॉक करने के लिए, फ्री में क्लास को अनलॉक करने के लिए भी इसी कोड का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले जाइए Unacademy लर्निंग ऐप को गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करिए और मेरी प्रोफाइल को सर्च करिए। मेरी प्रोफाइल को सर्च करके फॉलो कर लीजिए। जैसे ही फॉलो करोगे बेटा लिखा हुआ आ जाएगा फॉलोइंग, फॉलोइंग लिखा हुआ आएगा तभी आपको क्लासेस के मैसेजेस प्राप्त होंगे कि हाँ, मतलब आपके पास मैसेज आ जाएगा मोबाइल पे कि Deepak Sir की क्लास चालू होने वाली है, आ जाइए, ठीक है। ये तो आपके फॉलो करने का। इसके अलावा बैचेस जो 2 तारीख से, 2 फरवरी से जो बैच चालू हो रहा है उसको एक्सेस करने के लिए देखिए बैचेस दिख रहा है, ये दिख रहा है आपको सफलता बैच, इसमें सारे टीचर्स दिख रहे हैं आपको।
आप इस सफलता बैच पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में आप नीचे जाएंगे, गेट सब्सक्रिप्शन दिख रहा होगा ग्रीन वाला बटन, आप इस ग्रीन वाले बटन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपको एक सब्सक्रिप्शन विंडो ओपन होगी। उस सब्सक्रिप्शन विंडो में एड अ रेफरल कोड लिखा हुआ होगा। इस एड अ रेफरल कोड में आपको दीपू टेन कोड लगाना है और दीपू टेन कोड लगा के आपको अप्लाई कर देना है। तो सामने दिखाई देगा अवेसम दीपू टेन कोड अप्लाइड, और उसके बाद में आप पेमेंट कर दीजिए। पेमेंट आप किसी भी मोड से कर सकते हैं, ठीक है। अभी जैसे नौ बजे स्पेशल क्लास होने वाली है, तो उस स्पेशल क्लास से आपको कॉइन्स भी मिलते हैं। आप इन कॉइन्स को भी डिडक्ट करवा सकते हो। देखिए अमाउंट और कम हो गया, ठीक है। तो आप लोग आ जाइए जल्दी से, नौ बजे अभी हम मिलने वाले हैं। और अच्छा, एक चीज गुड न्यूज ये है कि आपको दो फरवरी वाला अपकमिंग बैच तो मिलेगा, लेकिन मेरे भाई आप चाहते हो कि जो अभी मेरा रनिंग बैच कंप्लीट होने वाला है, अगर आप इस बैच की क्लासेस भी देखना चाहते हो जो कि खत्म होने वाला है, तो आपको आज या कल में ही सब्सक्रिप्शन ले लेना पड़ेगा, क्योंकि जो छब्बीस तारीख से बैच अपने चालू हुए हैं ना, ठीक है, उन बैचेस को भी आप लोग एक्सेस कर पाओगे फिर, ठीक है। आप ये मत सोचना कि मैं दो तारीख को ले लूं, आप तो आज ही सब्सक्रिप्शन ले लेना, ताकि अपकमिंग बैच तो मिलेगा ही मिलेगा, प्रेजेंट टाइम पे जो रनिंग बैच है ना वो भी मिल जाएगा, उसकी क्लासेस भी आपको मिल जाएगी, क्योंकि धमाकेदार क्लॉक, कैलेंडर, डाइस वगैरह ये सारी चीजें अपन लोग यहाँ पर क्लियर कर चुके हैं, ठीक है। तो चाहो तो आप रिकॉर्डिंग भी देख सकते हो और अपकमिंग नए बैच में तो आप पढ़ोगे ही, ठीक है। तो आप लोग आज ही ज्वाइन कर लीजिएगा दीपू टेन कोड लगाकर, और सभी टीचर्स की सभी क्लासेस आपको मिल जाएगी, और बस उसके बाद में मजे करो, ठीक है। शानदार तरीके से पढ़ो, प्रॉपर तरीके से। ये टेलीग्राम है, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। Deepak Sir reasoning ऑफिशियल के नाम से टेलीग्राम है, इसे आप जरूर ज्वाइन कर लें। कोई भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट देखते हैं तो आप लोग इन्फॉर्म कर सकते हैं, और साथ ही साथ बहुत सारे प्राइजेस जीत सकते हैं। फॉलो जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, फॉलो जरूर कर लें आप लोग, अगर आप लोगों ने अभी तक फॉलो नहीं किया है तो, ठीक है गाइस। और लाइक जरूर कर दें, session को शेयर जरूर कर दें। कोई भी आपको किसी भी तरीके की कोई भी आपको समस्या है, कोई भी क्वेश्चन है, आपका डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आज का session आपको कैसा लगा ये बताइए मुझे, मजा आया? जल्दी से आ जाएं Unacademy लर्निंग ऐप पर, धमाकेदार एक प्रैक्टिस सेट लगाते हैं। Bye bye, take care, love you all, have a nice day. Session को शेयर जरूर कर दें, लाइक जरूर कर दें।